Hello friends, welcome to A24 Knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Government of India Ministry of Railway Railway Recruitment Board की न्यू एडवर्टाइजमेंट जो कि C N number zero two slash दो हज़ार चौबीस आपकी जारी की गई है रिक्रूटमेंट ऑफ टेक्नीशियन पोस्ट के लिए। इसका ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, इसके स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैं आपको सभी स्टेप के बारे में जानकारी देने वाला हूँ और इस वैकेंसी से रिलेटेड जानकारी आप फ्रेंड्स जॉबरास्ता डॉट कॉम पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं। लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। बात करेंगे फ्रेंड्स यहाँ पर इसके फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स 9 मार्च 2024 से 8 अप्रैल 2024 तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं और 9 अप्रैल से 18 अप्रैल तक आप इसमें एडिट कर पाएंगे। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए एज लिमिट आपको दी गई है 1/7/2024 को आपका ये काउंट किया जाएगा। आपकी जो टोटल वैकेंसीज है वो आपके 9144 वैकेंसीज आपकी यहाँ पर जारी की गई है और आप केवल एक ही पोस्ट के लिए आवेदन यहाँ पर कर सकते हैं। अब यहाँ पर फ्रेंड्स एक चीज़ ध्यान रखिएगा, आपको एक नया अकाउंट बनाना होगा, पर अगर आपने पहले C N number zero one slash दो हज़ार चौबीस के लिए आवेदन किया हुआ है तो आपको दोबारा से यहाँ पर आपका अकाउंट क्रिएट करने की जरूरत नहीं है, आपको सिंपली लॉगिन करके ही आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर आप पहली बार रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं रेलवे की किसी भी वैकेंसी के लिए, अगर आपने एएलपी का फॉर्म फिल नहीं किया है तो आपको नया अकाउंट बनाना है और आप पहले फिल कर चुके हैं तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर जो है लॉगिन करना होगा डायरेक्टली। अब बात करते हैं इसके फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के लिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए ये इसका ऑफिशियल वेबसाइट का जो लिंक है अप्लाई का, वो आपको जॉबरास्ता डॉट कॉम पर देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स ये इसका ऑफिशियल पोर्टल है जहां से आप इसमें ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इसके लिए आपको यहाँ पर देखिए जो बिलिंग कर रहा है क्रिएट एन अकाउंट का ऑप्शन। अगर आपने फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा एएलपी के लिए आवेदन किया हुआ है तो आपको अकाउंट बनाने की जरूरत नहीं है, directly already have an account पर जाकर लॉगिन कर सकते हैं। और आप पहली बार अकाउंट क्रिएट कर रहे हैं तो आप यहाँ पर क्रिएट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद मैं आपको यहाँ पर देखिए जानकारी प्रोवाइड करूंगा, जिसमें सबसे पहले आप नेशनलिटी को सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको देना होगा आपका पूरा नाम, तो आप अपना पूरा नाम यहाँ पर एंटर करेंगे। इसके बाद आपके नाम को फ्रेंड्स आपको यहाँ पर रीटाइप करना होगा। इसके बाद अगर आपने अपना नाम कभी चेंज किया है तो आप येस या नो कर सकते हैं। डीओबी क्या है, मीन्स डेट ऑफ बर्थ, तो आप इस कैलेंडर के माध्यम से आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आप सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर friends date, month and year ये आपको फ्रेंड्स यहाँ पर एंटर करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आप अपना जेंडर सेलेक्ट करेंगे, आपका फ्रेंड्स जेंडर को वेरीफाई करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है आपके यहाँ पर फादर नेम का, तो फादर नेम आपको यहाँ पर दो बार एंटर करना है और उसके बाद आपको यहाँ पर आपका मदर नेम एंटर करना होगा।
नेक्स्ट ऑप्शन है फ्रेंड्स आपके यहाँ पर जो है फ्रेंड्स आपके आधार वेरिफिकेशन का। तो यहाँ पर देखिए अगर आपके पास आधार कार्ड है तो अपना आधार कार्ड नंबर आप यहाँ पर देंगे, वेरीफाई यूजिंग आधार करेंगे, इससे फ्रेंड्स आपका जो आधार कार्ड है उसको आप वेरीफाई कर लेंगे। पर आपके पास फ्रेंड्स आधार कार्ड नहीं है, I do not have पर आप क्लिक करते हैं तो आपको फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए कोई भी आईडी प्रूफ जैसे driving licence, passport, PAN card, employee ID, school या कॉलेज यूनिवर्सिटी आईडी, तो आप कोई भी ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। ड्राइविंग लाइसेंस है या पैन कार्ड है, जो भी आईडी है उसका नंबर आपको देना है, किसने ये इशू किया है वो आपको देना है, इशू नहीं लिखा हुआ है तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया आप दे सकते हैं, कहां पर ये इशू हुआ है तो फ्रेंड्स उसकी जानकारी देनी है और डेट ऑफ इशू आपको देना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आपको आपकी मेल आईडी और मोबाइल नंबर यहाँ पर एंटर करना है और उसके बाद generate email OTP, generate mobile OTP करना है। जो ओटीपी आएगी वो ओटीपी आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। इसके बाद पासवर्ड जो है वो आपको क्रिएट करना है। पासवर्ड कैसा होना चाहिए तो पासवर्ड में फ्रेंड्स आपको capital letters, small letters, special character और नंबर्स आपको उस पासवर्ड में रखने होंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए जो पासवर्ड है वो आप ध्यान रखिएगा, उसमें फ्रेंड्स आप यहाँ पर देखिए capital letters, small letters use कर सकते हैं, आप नंबर्स यूज कर सकते हैं और कोई भी स्पेशल कैरेक्टर यूज कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पर इस कैप्चा कोड को फिल करेंगे और preview and create an account पर क्लिक कर देंगे, जिससे फ्रेंड्स जो आपका अकाउंट है वो आपका क्रिएट यहाँ पर हो जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स अप्लाई वाले सेक्शन पर ही आपको ऑलरेडी have an account का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पर फ्रेंड्स आपका मोबाइल नंबर या मेल आईडी और जो पासवर्ड आपने क्रिएट किया है और ये जो कैप्चा कोड है ये डालकर आप यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आप अपने देखिए पोर्टल पर लॉगिन हो गए हैं और पोर्टल पर लॉगिन होने के बाद आपको फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो सीईएन नंबर है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलता है, जिसमें आपको फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपके जो आरआरबी है वो सेलेक्ट करने का ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल जाएगा। अब यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए जो आपको आरआरबी है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। आपके अकॉर्डिंग जो भी आरआरबी में आप यहाँ पर आवेदन करना चाहें वो आप आवेदन कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स जो डेट आपको देखने को मिलती है वो यहाँ पर जो है गलत मेंशन की गई है, तो फ्रेंड्स ये आपकी सही हो जाएगी। बाकी आप अपने अकॉर्डिंग जो भी आप यहाँ पर जो है जो आप रीजन या आरआरबी सेलेक्ट करना चाहें वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। नंबर ऑफ वैकेंसी जो है इसके फ्रेंड्स नोटिफिकेशन में आपको देखने को मिल जाती है। इसमें फ्रेंड्स देखिए जो वैकेंसीज है इसमें दो तरह की वैकेंसी है, पहला है टेक्नीशियन ग्रेड वन सिग्नल और दूसरा है टेक्नीशियन ग्रेड थ्री। आप इनमें से जिस भी पोस्ट के लिए आवेदन यहाँ पर करना चाहें आप उस पोस्ट के लिए यहाँ पर उस ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आप इस ऑप्शन को टिक करेंगे और नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको एक मैसेज मिलेगा कि जो आपकी डाटा है वो आपके प्रीवियस जो डाटा थी उससे फैच कर ली गई है, तो आपको ज़्यादा जानकारी फिल करने की जरूरत नहीं होगी। पर अगर आपने फ्रेंड्स यहाँ पर फ्रेश फॉर्म फिल कर रहे हैं तो आपको सारी जानकारी यहाँ पर फिल करनी है।
अब यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए मैंने यहाँ पर आपके सामने जानकारी जो है शो कर दी है, जैसे आपका मैरिटल स्टेटस क्या है, आपका रिलीजन क्या है, चॉइस ऑफ लैंग्वेज क्या है जो आप चाहते हैं, आपका कोई भी विजिबल आइडेंटिफिकेशन मार्क है वो आपको देना होगा। इसके बाद आपका कास्ट कौन सा है वो आपको सेलेक्ट करना है। इसके अलावा कास्ट सर्टिफिकेट नंबर, किसने ये इशू किया है, किस स्टेट से आपका ये इशू हुआ है, डेट ऑफ इशू क्या है। आपको फ्रेंड्स अगर फ्री जो रेल ट्रेवलिंग पास है वो चाहिए तो आप यस कर सकते हैं। आपका इंडिकेट करना होगा नियरेस्ट रेलवे स्टेशन और उसके बाद आपका कास्ट सर्टिफिकेट यहाँ पर अपलोड आपको करना है। साइज आपको यहाँ दिया गया है, पीडीएफ फॉर्मेट में आप ये अपलोड करेंगे। नीचे आने पर आपको मिलता है एड्रेस ऑप्शन, तो आपका प्रेजेंट एड्रेस जिसमें अपना स्टेट, डिस्ट्रिक्ट, आपका पूरा एड्रेस, टाउन, पिन कोड आप यहाँ पर एंटर करेंगे। अगर ये सेम है तो आप सेम पर क्लिक कीजिए, अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री करेंगे और उसके बाद नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन है, अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तो यस या नो कर सकते हैं, पीएच कैंडिडेट हैं तो आप यस या नो कर सकते हैं, ईबीसी सर्टिफिकेट होल्डर अगर आप हैं तो यहाँ पर देखिए पचास हज़ार का जो फ्रेंड्स फैमिली इनकम है आपका वो फ्रेंड्स है, या फ्रेंड्स आपके पास बीपीएल कार्ड है तो आप यहाँ पर इसे जो है सेलेक्ट कर सकते हैं। फीस में छूट चाहिए आप यस कर सकते हैं, आपके सर्टिफिकेट की जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं, नहीं तो आप नो करेंगे। पीएच कैंडिडेट है तो आप यस कर सकते हैं। आपकी डिसेबिलिटी कैटेगरी जो आपको देखने को मिलती है वो कौन सी है, सब कैटेगरी क्या है, परसेंटेज ऑफ डिसेबिलिटी क्या है, नेचर ऑफ डिसेबिलिटी परमानेंट है या टेम्परेरी है, पीएच सर्टिफिकेट नंबर और पीएच सर्टिफिकेट कब इशू हुआ है वो जानकारी आपको देनी होगी, नहीं तो आप इसमें भी नो कर देंगे। इसके अलावा एम्प्लॉई है, अगर आप इंडियन रेलवेज में तो आप यस या नो कर सकते हैं। आपके करंट डिपार्टमेंट में कौन सा है वो आपको जानकारी देनी है। आपने फ्रेंड्स अगर एक्ट अप्रेंटिसशिप किया है तो आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको फ्रेंड्स आपकी जो बैंक डिटेल्स है वो आपको देनी होगी, जिसमें आप अपना अकाउंट होल्डर नेम दे सकते हैं और इसके अलावा आपका अकाउंट नंबर क्या है वो जानकारी आपको देनी होगी और आपका जो आईएफएससी कोड है वो आपको जानकारी यहाँ पर उसकी जो है प्रोवाइड यहाँ पर करनी है और उसके बाद ही आप यहाँ से डाटा को सेव एंड नेक्स्ट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन है क्वालिफिकेशन का। आप यहाँ पर देखिए जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन है वो आपको फुलफिल करना ज़रूरी है। अब यहाँ पर देखिए पहले से ही हमारी डाटा फिल है तो मैं यहाँ पर इसको डिलीट कर देता हूँ। तो अब देखिए डिलीट यहाँ पर नहीं हो रहा है, पर अगर आप इसको एडिट करना चाहें तो एडिट कर सकते हैं। जैसे टेंथ आपको यहाँ पर देना है, किस स्टेट से पास किया है, किस डिस्ट्रिक्ट से पास किया है, बोर्ड का नाम क्या है, डेट ऑफ पासिंग क्या है, रोल नंबर क्या है, ये आप डालकर अपडेट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपके पास या तो एनएसी हो तो आप एनएसी में फ्रेंड्स आपने एनएसी किस ट्रेड में किया है, आपने किस स्टेट से किया है, किस डिस्ट्रिक्ट से किया है, इंस्टीट्यूट का नाम क्या है, डेट ऑफ पासिंग क्या है, सर्टिफिकेट एनसीवीटी है, एससीवीटी है और certificate type national apprenticeship certificate आपको सेलेक्ट करना होगा। अगर आपके पास आईटीआई है तो आप आईटीआई में आपने सेम कौन सी ट्रेड से पास यहाँ पर किया है, आपने किस स्टेट से, किस डिस्ट्रिक्ट से, इंस्टीट्यूट से, डेट ऑफ पासिंग क्या है, सर्टिफिकेट इशू एनसीवीटी है, एससीवीटी है, सर्टिफिकेट में आपके पास नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट है या स्टेट ट्रेड सर्टिफिकेट है, वो जानकारी आपको देनी होगी। अगर आप ten plus two pass out है तो आपको यहाँ पर देखिए डिसिप्लिन में फिजिक्स एंड मैथ का ही ऑप्शन देखने को मिलेगा और यहाँ पर फ्रेंड्स आप किस किस स्टेट से, किस डिस्ट्रिक्ट से आपने पास किया है, बोर्ड का नाम क्या है, वो आपको देखने को मिलता है। तो ten plus two pass out candidate भी आवेदन कर सकते हैं। तो इसके लिए सिर्फ एक ही जो है पोस्ट आपको दी गई है टेन प्लस टू के लिए, तो आप नोटिफिकेशन में या वीडियो डिस्क्रिप्शन में जाकर चेकआउट कर सकते हैं। अगर एनएसी या आईटीआई है तो आप सिंपली आपके अकॉर्डिंग इनमें से जो भी पोस्ट के लिए आप आवेदन यहाँ पर करना चाहते हैं उस पोस्ट के अकॉर्डिंग आप ऑप्शन को यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद सेम आपको यहाँ पर जो जानकारी है वो आपको प्रोवाइड करनी है। आपका जो इंस्टीट्यूट है उसका नाम क्या है वो जानकारी आप यहाँ पर एंटर करेंगे। आपने इसको कब पास किया है तो वो जानकारी आपको देनी होगी। कैलेंडर आपके सामने यहाँ पर ओपन हो जाता है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो है आपके डाटा को फ्रेंड्स यहाँ पर ऐड करने का। तो आप डाटा को यहाँ पर ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए नेक्स्ट का ऑप्शन मिलता है, आप यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपसे कहा गया है देखिए फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर जो है वो ऑटोमेटिकली फैच कर दिए गए हैं आपके जो भी आपने आरआरबी 2024 में अप्लाई किया है। इसके लिए फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए जो फोटो है वो छः महीने ज़्यादा पुरानी नहीं होनी चाहिए। आपको यहाँ पर देखिए अपलोडेड का एक मैसेज मिलता है कि कास्ट सर्टिफिकेट आपका यहाँ पर अपलोडेड है। व्यू सैंपल फोटो पर आप जा सकते हैं और इसमें फ्रेंड्स आप अपनी सैंपल फोटोज को चेक कर पाएंगे। अभी मान लीजिए यहाँ पर ओपन नहीं हो रहा है। फोटोज में फ्रेंड्स यहाँ पर कुछ भी मेंशन करने की आपको जरूरत नहीं है। तीस से सत्तर के बी के साइज में आपको फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड करने हैं। फोटोग्राफ जो होगा वो व्हाइट बैकग्राउंड में होगा। इसके लिए फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए ब्राउज पर क्लिक करना है, फाइल को सेलेक्ट करके अपलोड करना है। ऐसे ही सिग्नेचर आपको यहाँ पर अपलोड करने होंगे। उसके बाद आप यहाँ से डाटा को अपलोड एंड सेव कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आता है एलिजिबल पोस्ट टू अप्लाई। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपने जो भी यहाँ पर अभी आपने जो भी जानकारी फिल की है उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर देखिए एलिजिबल पोस्ट मिल जाती है जिनके लिए आप आवेदन यहाँ पर कर सकते हैं। प्लस के साइन पर आपको क्लिक करना है और इस तरह से फ्रेंड्स आप यहाँ पर देखिए प्रेफरेंस दे सकते हैं कि आप किस किस पोस्ट के लिए आवेदन यहाँ पर करना चाहते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स जब आप यहाँ पर प्रेफरेंस को दे देंगे, इसके बाद आपसे यहाँ पर टिक करवाया जाएगा तो आप यहाँ पर इस ऑप्शन को टिक कर देंगे। नीचे आने पर फ्रेंड्स आप यहाँ पर इसे डिक्लेयर करेंगे। डिक्लेयर करने के बाद फ्रेंड्स प्लेस का नाम आपको लिखना है और उसके बाद आपको यहाँ पर प्रीव्यू एप्लीकेशन करना होगा। अभी देखिए फ्रेंड्स क्योंकि साइट अभी स्टार्ट हुई है तो यहाँ पर जो फोटो एंड साइन है वो अभी क्रैक हो रहे हैं, तो आपको वेट यहाँ पर करना होगा। तो जब अपना प्रीव्यू आप चेक कर लेंगे, आपको लगता है कोई भी गलती नहीं है, आपने सब जानकारी को चेक कर लिया है, रीचेक कर लिया है, इसके बाद ही आप यहाँ से इसे सबमिट करेंगे। इसके बाद फ्रेंड जो लास्ट स्टेप आपका बचेगा वो बचेगा फ्रेंड्स पेमेंट का। पेमेंट आप ऑनलाइन मोड में जमा करा सकते हैं किसी भी बैंक के credit card, debit card, net banking से, जिससे भी आप पेमेंट करना चाहें वो पेमेंट आप यहां पर कंप्लीट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जो आपका एप्लीकेशन हिस्ट्री होगा उसमें जाकर फ्रेंड्स अपनी हिस्ट्री को आप चेक कर सकते हैं। और फ्रेंड्स क्योंकि मैंने यहाँ पर अभी जो लिंक अभी स्टार्ट हुआ है तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर है उसमें थोड़ा सा इशू है।
आपको अभी वेट करना है, जब ये इशू सॉल्व हो जाएगा मैं दोबारा से एक वीडियो आपको प्रोवाइड करूंगा जिसमें फ्रेंड्स मैं आपको बताऊंगा कैसे आप पेमेंट भी कर सकते हैं और साथ में कैसे फ्रेंड्स फोटो एवं सिग्नेचर भी आप अपलोड कर सकते हैं। तो यहाँ तक की जो भी जानकारी है वो सारी जानकारी फ्रेंड्स आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर या वीडियो डिस्क्रिप्शन में आप जाएंगे जॉबरास्ता डॉट कॉम पर आपको देखने को मिल जाएगी। अगर आपको हमारा ये वीडियो या अपडेट पसंद आया है तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Thanks for watching.